प्यारे बच्चों कैसे हो आज हम कुछ संख्याओं के बारे में पढ़ेंगे लेकिन उससे पहले जो हमने कल काम किया था कि हमने बुनंखंड बनाने सीखे थे कि हम बुनंखट किस परकार बनाते हैं और आप सभी बच्चों ने बनाए वी होँगे अच्छी दरें तो उसी का फोड़ा साथ देख लेते हैं कि संख्या मेरे पास यहां पर इसंख्याओं लिक रखी हैं कि संख्या एक कि कितने गुनंखंड होते हैं एक संख्या दो के एक और दो दो गुनंखंड होते हैं तीन के एक और तीन दो गुनंखंड होते हैं चार के एक और दो और चार तीन गुनंखंड होते हैं पांच के एक और पांच, दो गुनंखंड होते हैं, छे के एक, दो, तीन, छे और च्यार गुनंखंड होते हैं, उसी प्रकार दस तक तो मैं नहीं लिख रखे हैं, उसके बाद भी आप निकाल सकते हैं, आपको बाता है अब गुनंखंड निकाला, अब इन गुनंखंडों की कि जरूरत कहां पढ़ती है उसके पर थोड़ा हाचर्शा करेगे सबसे पहले हम दो प्रकार की जो संख्याएं हमारे पास आती है भाजय और अभाजय संख्याएं उनके पारे देखेंगी कि गुणत्फंट किस प्रकार से कारगर हैं उन संख्याओं को पहचारने लेए सबसे कर वो संख्या सिरफ एक सी वाग हो और खुद सवय क्या हो वह किते हैं ऐक और कंडिसिन पास कुझे एक हैतों हुआ है और कोई सन्ख्याव मेरे पास तुन है उसलिए हमारे पास 3 के भी 2 गुन खंड़ेती आप देखें, इसके 3 है, 5 के क्या है, 2 है, 6 के 4 है, 7 के भी 2 है, 8 के 4 है, 9 के 3 है, और 10 के, खिर 4 है, तो मेरे पास 1 से 10 तक यह 4 संख्याइए हैं, जो ए भजय संख्या हैं कौन कोर शी है, 2, 3, 5, 7, अब भजय की बात कर लेते हैं, भजय संख्या, वह है संख्या, जो एक वह सवय को छोड़कर किसी और संख्या से पूरी पूरी भाग हो जाए, बिल्कुल उसका विप्रीत है, भजय संख्या का विप्रीत, कि एक से और खुद से तो वह होगी ही भाग, इसके अलावा किसी अन्य संख्या से भी भाग हो जाए, एक से खुद से सब्सक्राइब हो गई इसके तीन या तीन से अधि गुर्नकंड होते हैं यहां भी बाए भजय की सरेणी से बाहर कर देते हैं कि एक संख्या है जो वो ना भजय है नहीं ए भजय है ये बात समझाई इसमें confusion होता है बच्चों को इसलिए मैंने पहले ही क्लीर किया है कि ए भजय संख्या के दो गूंद खंड होते हैं और भजय संख्या के तीन या इससे आई भाजय संख्यादी हम लें दो, तीन, पात, साथ तो सबसे चोटी आई भाजय संख्या मेरे पास क्या है दो है कि ध्यान रहे बच्छे कई बरे यां कड़बड करते हैं वो तीन बता देते हैं लेकिन दो भी ऐसी संख्या है जिसके केवल 2 गुरुन-पंड़ा है वो एक एभाजय संख्या है और यह है एक मात्र सम संख्या भी है जो एभाजय है उसके बाद ओए भी संख्या आपको एभाजय नहीं मिलेगी मतलब अकेली संख्या देपुछा जाए जो एभाजय हो तो वह हमारे पास क्या होगी, दो भी निहां रहे, उसके बाद, अब भज्य संख्या, यह दि मैं बात करता हूँ, भज्य संख्या कहां से सुरू होती है, जो बत्री वो भज्य संख्या है, च्यार, छे, आर्ट, नो, दस, और अगे भी, भज्य भी और अगे चलेगी, जिसके वो सबसे चोटी भज्य संक्या की बात आजाए, दो जिसी ही, चार, सबसे चोटी भाज्य विषम संख्या, अब सबसे चोटी आख्य बाद दो है, लेकिन यह सम है, विषम के बात आएगे तो विषम अगली हाजी, अगली ही क्याएगी, तीन, सबसे छोटी ए भाज्य है, विशम संख्या क्या होगी? तो आप इन स्वालों में नहीं मुल जेंगे थोड़ा सा ध्यान से दिमाग लगा कि देखें कि प्रशन पूछने वाला क्या पूछ रहा है और उसी की परिभासा के अनुसार यदि हम करेंगे तो हमारा स्वाल बहुत ही जल्दी निकलेगा और सही निकलेगा इस चीज़ का ल नौ 10 12 14 15 16 18 20 जिनके तीन या तीन से ज्यादा गुंद खड़ा है एक न भाज्य में आता है न भाज्य में हमने बात की अब ही यदि प्रशन हमारे पास इस प्रकार से आएंगे कुछ प्रशन मैंने कवर कर दिये हैं बोल बोल के वह आप आसानी से कर सकते हैं अब इस प्रक और दूसरी है ऑब स्ब्सक्राइब मतलब लिए निदो के जोड़े रूप में 44 को हम किस प्रकार ले सकते हैं जैसे चौंस के लिए हमारे पास 31 और 13 देखो समसे चुक्तिश जम कूंड़ी है नो मुंस्टी लगबग इस में से बनेंगे और बाकि जो भी आते रहें वो आपके सामने हैं सब्सक्राइब सकते हैं मतलब इसके और उत्र भी हो सकते हैं तेरा और 31 ही अकेला नहीं है और भी देख लें 29 और 17 है यह 46 बन गया यह नहीं हो सकता और क्या हो सकता है 37 और 7 37 और 7 और भी कुछ हो सकता है हां 41 और 3 और यदि हम इसमें देखें 43 भी एक अधाज्या संख्या है तो हम इसको क्या लेशते हैं 43 जमा एक ले ले एक है बज़े संख्या अरे नहीं है तो इसको हम नहीं ले सकते यही चीज़ धान बेखना कई बच्चे इसे गडबड कर जाए कि एक ने तो भाज्य संख्या है नहीं एभाज्य है हमारे पास एक नहीं है वहाँ पर तो इसको नहीं ले सकते तो तीन संख्या है ली सकते हैं कुछ और भी निकल सकता है इदि आप प्रियास करें अब 36 को देखो 36 की सिस्व बन जाएगा वई उननीस और शंतर है एभाज्य संख्याव में से लेनी है दो देखो दो विशम होने चाहिए एभाज्य है मतलब दो कातर इस्तिमाल हमने इसमें करणा ही नहीं है इक का यह सारी बाकी विशम ही है कि अब और देखें 23 से बन जाएगा 23rdis और 29 और 37 से बन जाएगा और भी बन सकते हैं आपको देखने हैं इकमान से बन सकते हैं तो यह बिल्कुल आसानी से अमारे पास यह बुजाएगा लोगविशम अगला पूशन हमारे पास आएगा तीन आभाज्य है हम दो को भी ले सकते हैं लेकिन तीनों का जोड होना चाहिए तीनों का जोड के रूप में लेंगे त्रेपन को अब तिनों में यदि ये विशम संख्या तीन विशम संख्याओं पा जोड ही वो बनेगा यदि मैं लेता हूं 41 और 11 बावन और 15 बनता है एक हम लेने सकते हैं और लें 39 31 और 17 अड़ाड़ी और तीन ग्यावन देखो 20 नहीं है वह ये 5 लेना है रेपन है ये 22 हो गया 22 और 30 क्या हो गया रेपन और क्या ले सकते हैं इसमें तीन संख्याओं चाहिए लेकिन 37 और 44 और नो गए लेकिन नहीं 11 19 और 23 इन्नों को जोड़ें वह भी त्रेपना रहें तो इस परकार से हम यह संख्याओं का जोड़ दी और भी निकलेंगे इसके अंदर से थोड़ा सा दिमाग लगाना आपके अंदर बहुत दिमाग है रिपीटने हो ना चाहिए कोई भी जैसे मैं अलग लग रहा है तो एक सम आएगा ही दो तो आएगा ही मतलब बाकी 32 देख लें बाकी 32 किसे बनेगा उनिस और 13 से 19 तेरह और दो और 39 और 3 तीन और उनती आप देखें चोती बनेगा और यह आप इसके अदर से निकाल सकते हैं तो इस प्रकार्श के प्रश्रम तीन आभजय संख्याओं की रूप में किसी भी संख्याओं लुकना हमारे बास आ सकते हैं अब यह भाज्यय यू यूग्म क्या होता है देखो होंगी तो है मैं जैसे क्या है और यूग्म यूग्म का मतलब जिनका अंतर दो हो जोड़े इस परकार के जोड़े जिनका अंतर दो हो दो का अंतर हो किस किसी में दो का अंतर है देखो इन दो तेरे 17 और 19 इस पर टार्श से आपको और मिल जाएंगे 41 और 43 जिन में दो अंतर हो तो अधिया अधिया विश्वार्श शुक्त सब्सक्राइब साइधे समविशन संख्याओं से संबंदित और भाज्या और भाज्या संख्याओं से संबंदित जितने भी टोपिक थे हो आपको क्लियर हो गए होगे अब आप ये परशनावले कीजिए और अपने अधिया आपको दिखाएए